Children they are so sharp intelligent and ये कोई शक्ति नहीं है। एक दिन गुरुजी बोले, भाई तुम डॉक्टर हो, मेरा अल्ट्रासाउंड कराओ आज। तो मैं जैन गाड़ी थी मेरे पास। तो बोले, भाई जैन लगाओ डॉक्टर तुम गाड़ी। तो मैं एकदम परेशान सा हो गया। मैंने कहा, यार गुरुजी मेरी गाड़ी में कहाँ बैठेंगे? मैं चित्त विचित सा हो गया थोड़ा। थोड़ी देर में गुरुजी पैदल आए। तो गुरुजी कभी भी आप लोग को शायद पता नहीं हुई, मैंने आँखों से देखा है, गुरुजी कभी भी घूमते थे तो उनके पैरों पे धूल नहीं लगती थी, मिट्टी नहीं लगती थी। ये बिल्कुल आ, मैंने अपनी आँखों से देखा हुआ है। हम लोगों ने मज़ाक में अपने एक्सपेरिमेंट किए हुए हैं गुरुजी के साथ। गुरुजी के जूते उतार के अपनी शर्ट पर रगड़ दिया देखने के लिए। सोचिए आप, गुरुजी ने इतना ज़्यादा, गुरुजी को कुछ नहीं, एक शुद्ध आत्मा चाहिए थी। गुरुजी को कोई पैसे वाला नहीं रजा पाया, कोई कुछ नहीं रजा पाया। तो गुरुजी का मैं अल्ट्रासाउंड कराने चल दिया। मेरे मन में विचार आया कि आज तो अपनी गुरुजी बड़ी परीक्षा ले रहे हैं, लेकिन पता नहीं गुरुजी की बातें हम लोग सरेंडर से करते थे। मैं पहुँच गया आर्मी हॉस्पिटल, आरआर हॉस्पिटल। मेरे को लगा ये सरकारी आदमी या प्राइवेट तो बदमाश होते हैं, ये कुछ गड़बड़ कर देंगे, तो आर्मी वालों के पास चलते हैं। तो वहाँ हमारे लिंक में लोग थे, तो हम पहुँच गए। एक और अंकल थे आर्मी के, तो गुरुजी उनसे बोले, भाई तुम बात करो जल्दी से, मेरे पेट में दर्द है, अल्ट्रासाउंड करो जब तक मैं डॉक्टर साहब के साथ टहल रहा हूँ। तो गुरुजी बड़ी फास्ट फास्ट चल रहे थे उस पूरे लॉन में, हाफ़ पैंट में, शॉर्ट में। तो जैसे ही वो डॉक्टर आया तो उसने बोला, भाई पेशेंट कौन है? तो मैंने जैसे ही लिटाया तो जैसे डॉक्टर्स की फीलिंग होती है ना, बोले इसकी शर्ट हटाओ। मैं कहा मेरे गुरुजी हैं, थोड़ा आराम से बात कर लीजिए आप। तो जैसे ही गुरुजी ने शर्ट उठाने के लिए उसने बोला, गुरुजी ने बोला कि कुंडी लगाओ डॉक्टर साहब। तो जिस मैं जिस रूम में हम लोग थे उसमें कुंडी लगा दी मैंने। और जैसे ही गुरुजी ने, सुनने वाली बात है, जैसे ही गुरुजी ने शर्ट हटाई वो पूरा रूम फ्रेग्रेंस में आ गया। और गुरु उठे, गुरुजी उठे और गुरुजी ने बोला कि भाई तू मेरा क्या अल्ट्रासाउंड करेगा, मैं तेरा स्कैन करने आया हूं आज। तू तो अभी वाइफ से लड़ाई करके आ रहा है, तेरे दो बच्चे हैं, वो तेरी सुनते नहीं है। वो रोने लगा। तो गुरुजी बोले भाई दरवाजा खोलो। तो वो बोला कि नहीं गुरुजी दरवाजा बंद कर लीजिए, अभी हमारे सब ब्रिगेडियर सुन रहे हैं। तो गुरुजी बोले कि मैं तुम्हें ब्लेस करने आया हूं, तुम इतने भाव प्रिय हो कि हमें यहाँ आना पड़ा और डॉक्टर साहब को माध्यम बनाना पड़ा। गुरुजी बोले कि भाई चलते हैं वहां पे, क्या नाम है, संगत में आना तुम। तो गुरुजी बोले भाई डॉक्टर साहब ब्लड शुगर और करा दो, कभी कभी चक्कर आ जाता है। मैं कहा गुरुजी चलते हैं, अब अब नहीं कराते हैं। तो वो उसको ब्लड शुगर वाले को बुलाया जी, तो उसने ब्लड शुगर लिया तो वो आया ट्वेंटी एट। मैं था, दूसरे डॉक्टर थे और वो, तो वो बेचारा लैब टेक्नीशियन को लगा कि ब्लड कहीं मिक्स हो गया। तो वो बेचारा बड़ी देर नहीं आया, तो उन्होंने बोला कि डॉक्टर साहब देख के आओ क्या चक्कर है। तो वो बेचारा परेशान था लैब टेक्नीशियन, 28 ब्लड शुगर था जो कि सर्वाइव ही नहीं करता हमारी मेडिकल साइंस में आदमी। तो वो बोला बोला जी कुछ सैंपल गिर गया था इसलिए दोबारा दे देते हैं। तो गुरुजी को प्रिक कर रहा था, दर्द अपने हो रहा था। हमने कहा यार अब हो गया गुरुजी, हो गया, सब सही है बिल्कुल। गुरुजी बोले नहीं भाई लें भाई दोबारा लें सैंपल। गुरुजी को प्रिक किया उसने और वो सैंपल लेके गया। अब ब्लड शुगर आ गया बाईस और हम लोग फिर घूम रहे थे। गुरुजी बोले भाई डॉक्टर आज आइसक्रीम खिलानी पड़ेगी, देखो ब्लड शुगर कम आ गया। मैं कहा जी आइसक्रीम खाएँगे आज, आ, क्या नाम है, इंडिया गेट पे।
दोबारा किया तो 22 आ गया। तो जो वो व्यक्ति था लैब टेक्नीशियन, उसका भाव चेंज हो गया। वो चीज़ उस समय वक्त और परिवेश की बात थी और वो एकदम रोने लगा बुरी तरह। बोला, जी, मैं आपका ब्लड शुगर नहीं कर सकता। मैं इतना सीनियर टेक्नीशियन हूँ यहाँ का, आर्मी हॉस्पिटल में मैंने अपनी ज़िंदगी कमा दी, मैं अपनी साइकिल से चल रहा हूँ, मैंने एक रुपए की चोरी नहीं की और मेरे से आज ये सैंपल नहीं हुआ, इसका मतलब ये सैंपल हो नहीं सकता। रोने लगा तो गुरुजी ने उसको सीने से लगा लिया। गुरुजी ने बोला कि आज के बाद तुम साइकिल से नहीं चलोगे, अब जब भी मेरे आश्रम आओगे तुम्हारे पास कार होगी और तुम्हारे दोनों बच्चे जो हैं वो एक डॉक्टर और एक इंजीनियर बनेगा। और आज के बाद तुम्हारी इस वक्त के बाद ये तुम्हारी चीज़ें सब खत्म हैं। और विश्वास मानिए, गुरुजी ने उसे पंद्रह दिन बाद बुलाया था। और विश्वास मान के चलिए आप, पंद्रह दिन के पहले उसको कोई उसका पीएफ का पैसा फंसा हुआ था, वो मिल गया। और उसके बाद वो कार से अपने बच्चों के साथ गुरुजी के आश्रम आया। और गुरु उसके बाद उसके दोनों बच्चों का सिलेक्शन हुआ। और वो बेचारा जो है मतलब जब गुरुजी के आता था तो वो गुरुजी के ऐसे गिर पड़ता था, क्योंकि उसका भाव कोई नहीं समझ सकता। जो हम लोग दो तीन लोगों ने देखा था, सिर्फ़ वो समझ सकता था। एक उमेश सहगल जी थे आईएएस दिल्ली में तो वो चीफ सेक्रेटरी गुरुजी ना संगत से जैसे कार्ड ले लेते थे। सपोज़ मेरे यहाँ किसी की मैरिज है तो सौ कार्ड रखवा लेते थे गुरुजी और लिख देते थे, भाई doctor Anil Agarwal, doctor to chief minister Haryana या कुछ भी ऐसे। तो उसको लिख दिया chief secretary government of Delhi NCT. तो मैं, वो आया एकदम बहुत ऑनेस्ट आदमी था। बोला जी मैं तो अभी सेक्रेटरी हूँ जी, मैं तो आऊँगा नहीं इस शादी में। तो ऐसे सपोज़ एक मई को शादी थी और पंद्रह अप्रैल को गुरुजी ने कार्ड दिया। गुरुजी ने ऐसे कार्ड देखा, बोले हाँ ये तो लिख तो गया गलत। बोले लेकिन मैं काटूँगा नहीं। तो बोला साहब मैं आऊँगा नहीं, मैं पक्का आईएएस हूँ, मैं अगर ये तो मेरे कार्ड है नहीं तो मैं आऊँगा नहीं। गुरुजी बोले कोई नहीं, रख लें। विश्वास मानिए तीस अप्रैल को उसका प्रमोशन हो गया। तीस अप्रैल की रात में वो गुरुजी की संगत में आए तो गुरुजी ने पहला सेंटेंस इतने दिन बाद उनसे यही किया, भाई अंकल कल आ रहे हैं ना भाई शादी में। वो वो उनका आदमी का आप सोचिए ये क्या है, कोई मज़ाक नहीं चल रहा है, ये कोई बातें नहीं चल रही हैं कि हमने कह दिया कि इसके लड़का हो जाएगा, इसका ये हो जाएगा, ये कोई शक्तियाँ काम कर रही हैं। उन शक्तियों को अपने साथ लेना एक बड़ी ताज्जुब और उसकी बात है। वाजपेयी जी के एपीएस थे मेनन, वो आते थे उनके साथ गुरु जी के साथ, तो वो वो उनका कोई एयर क्रैश में वो कॉलर नेक सर्वाइकल प्रॉब्लम हो गई थी, तो वो सर्वाइकल कॉलर लगाते थे। तो गुरुजी ने बोला भाई डॉक्टर देखो जरा सा इसको क्या दिक्कत है। <laughs> तो मैंने कहा मैं आपके सामने क्या देखूँगा। गुरुजी बोले नहीं हाथ लगाइए इसको आप जरा ऐसे। गुरुजी किसी के माध्यम से कुछ कराते थे कई बार, तो मैंने ऐसे हाथ लगाया, गुरुजी बोले इसकी कॉलर हटा दो। मैं कहा जी गुरुजी इसको तो मैं जानता हूँ पंद्रह साल से इनको सर्वाइकल प्रॉब्लम। बोले गुरुजी हटाओ, ये नाटक नाटक कर रहा है ये। और मैंने ऐसे कॉलर लेके पता नहीं गुरुजी करवा रहे थे, ऐसे कॉलर गुरुजी ने फेंकी और वो वो मनन साहब हिल गए, रोने लगे, बोले अरे मैं तो मर जाऊँगा, मेरी डॉक्टर साहब क्या कर दिए, करवा दिया आपने। तो गुरुजी बोले भाई उठा लो भाई, उठाओ लगाओ उसे, तुम्हारी चीज है तुम उठाओ लगाओ। तो जैसे ही वो उठाने लगे तो जैसे ही बाँध रहे थे तो गुरुजी ने बोला अरे भाई देखो तो जरूरत है कि नहीं।
वो पहली बार आए थे मेरे साथ। तो बोले, देखो तो ज़रूरत है कि नहीं? तो उन्होंने बाएँ घुमाया, दाएँ घुमाया, ऊपर नीचे। तो गुरुजी बोले, फिर क्यों लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हो? तो गुरुजी के साथ, इसी के साथ मैं विश्राम और गुरुजी को बहुत बहुत सबका आशीर्वाद हो, ऐसी मैं सबके लिए दिल से दुआ कर रहा हूँ। और आप विश्वास मानिए, जो भी आए हुए हैं, आप सब कुछ ना कुछ लेके जा रहे हैं। विश्वास मानिए, आप यहाँ तक आ नहीं पाते। अगर आप यहाँ पर आप आए हैं, विश्वास मानिए गुरु जी की मर्ज़ी के बिना कोई नहीं यहाँ पे आ सकता है। जय गुरु जी की।